खम्बागणी Mharo Rajasthan पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो सारे एमआरपीएन्स? I hope आप सभी बहुत अच्छे हो। तो हम सबको पता है कल यानी कि 4 फरवरी को CET12 का एग्जाम है। तो एग्जाम से पहले यानी कि आज हमें किन किन बातों का विशेषता ध्यान रखना चाहिए। तो सबसे पहले मुझे लगता है लर्नर्स को लगता होगा जिन्होंने भी तैयारी की है कि मुझे कुछ नहीं आता, बहुत डर लग रहा है, तो ऐसे में अपने आप को विश्वास दिलाइए कि आपने जितना पढ़ा है आपको सब याद है और एग्जाम में भी याद आएगा क्योंकि आपने उसके लिए मेहनत की है। तो इस समय पे अगर ज्यादा पढ़ के ये वाला टॉपिक नहीं आता, वो वाला टॉपिक नहीं आता, इस तरह के माइंड में ख्याल आ रहे हैं, तो किताबों को बंद करके रख दो। एग्जाम में जो आपने पढ़ा है आपके सबकॉन्शियस माइंड में आंसर सेव होते हैं, आपको जवाब एग्जाम में मिलेंगे, ठीक है। तो अभी के लिए बिल्कुल आप अपने आप को बार बार रिपीटेडली आपको यही बोलना है, यही अफर्म करना है, मैंने पढ़ा है, मैंने तैयारी की है, मुझे मेरी तैयारी बहुत अच्छी हुई है और मुझे क्वेश्चंस के आंसर्स एग्जाम में याद आएंगे ही आएंगे, ठीक है। अपने आप को ये विश्वास आपको दिलाना है, बेफिक्र हो जाओ। अगर पढ़ते हुए परेशानी हो रही है, रिवीजन नहीं हो पा रहा है, तो अभी फिलहाल अपने माइंड को बिल्कुल रिलैक्स करो, कोई कॉमेडी वाली मूवी देखो, कुछ इस तरह का करो जिससे आपका माइंड बिल्कुल तनाव रहित हो जाए, क्योंकि एग्जाम में जितना फ्रेश माइंड से जाएंगे उतना ही आपका एग्जाम अच्छा होगा, ठीक है। तो ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अगर आप शांत दिमाग से पढ़ पाते हो, अगर आपने अपने माइंड को इतना स्टेबल किया हुआ है, आप में इतना आत्मविश्वास है कि मैं अगर ये चीजें रिविजन करूंगा तो मेरा कुछ भी दिक्कत मुझे नहीं हो रही है। लेकिन अगर आपको घबराहट, परेशानी, टेंशन, एंजाइटी वाले जोन में अगर हो आप, तो अपने माइंड को रिलैक्स करो, कुछ अच्छा सा कहीं, मतलब अपने माइंड को रिलैक्स करना है, चाहे घूम के आओ, चाहे एक्सरसाइज करो, what ever it be, कैसे भी करे, ठीक है। तीसरा पॉइंट है, ओएमआर शीट में आपको बहुत सारे प्रश्न बच्चों ऐसे मिलेंगे जिसमें आपको दो दो ऑप्शंस लगेंगे, ये सही है या ये सही है। ऐसे में 99% सिचुएशन के अंदर देखा गया है जो आंसर आपके माइंड में पहली बार आता है वो 99% सही होता है। तो ये चीज आप अप्लाई कर सकते हो। आपने अभी तक प्रैक्टिस मॉडल पेपर सॉल्व भी किए होंगे, उसमें भी आपको पता चल गया होगा जो आंसर ज्यादातर वही सही होता है जो पहली बार आपके दिमाग में आता है, अगर आप दो ऑप्शंस में अपने आप को एग्जाम में कंफ्यूज पाते हैं तो, ठीक है। इसके बाद है, अगर किसी क्वेश्चन पे आप अटक गए हो कि आपने पढ़ा था लेकिन फिर भी आपको उसका आंसर याद नहीं आता, ऐसी भी सिचुएशन आ सकती है, पढ़ा था फिर भी याद नहीं आ रहा, क्या था क्या था क्या था, इस सिचुएशन में क्या करना है, उस सिचुएशन पे 5 मिनट 10 मिनट वेस्ट नहीं करने हैं, आपको आगे बढ़ जाना है। उस क्वेश्चन को थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए, आगे के क्वेश्चन सॉल्व कीजिए। आप देखेंगे कि 10-15 मिनट में आपको पहले वाले प्रश्न का आंसर खुद ब खुद याद आ जाएगा, ठीक है। पहले वाले प्रश्न का आंसर जिस पर आप अटक गए थे खुद ब खुद आ जाएगा। और अगर ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपने कभी पढ़े ही नहीं, सुने ही नहीं, अगर आपको लगते हैं, तो उस केस में आप उस क्वेश्चन को स्किप कर सकते हो। वैसे इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो तुक्का भी आप लगा के आ सकते हो, ठीक है। अगर बहुत सारे प्रश्न ऐसे मिलेंगे जो कॉमन सेंस से सॉल्व होने वाले हैं, ठीक है, तो कॉमन सेंस के लिए एग्जाम से एक दिन पहले माइंड को रिलैक्स करना है। 5-7 क्वेश्चन ऐसे बनेंगे जो हम अपने कॉमन सेंस से भी सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है, तो उस पर भी ध्यान रखिएगा।
अब ओएमआर के अंदर कई बच्चे ये करते हैं, पहले पूरा प्रश्न पत्र हल करते हैं, बाद में सोचते हैं गोले भरेंगे, तो ये काम नहीं करना। क्यों? क्योंकि उसके अंदर एक भी प्रश्न का उत्तर आपने ऊपर नीचे ग्यारहवें का आंसर बारहवें में भर दिया तो सारी आंसर शीट आपकी बिगड़ जाएगी। तो जैसे ही आपने प्रश्न सॉल्व कर लिया, ओएमआर शीट में गोला आपको साथ साथ भरना है, वेट नहीं करना कि मैं बाद में भरूंगा, बाद में क्या हो क्या पता, ठीक है। तो जो प्रश्न आपने सिक्योर कर लिया है इसका आंसर ये है, तो आपको गोला साथ साथ ही भरना है, ठीक है। इसके बाद गोला भरना कैसे है, मुझे जहां तक उम्मीद है आप सबने प्रैक्टिस कर ली होगी, अगर नहीं की है तो मैं फिर भी बता देती हूं। गोला बाहर से अंदर की तरफ आपको फिल करना चाहिए। मान लीजिए ये बाउंड्री है गोले की, ठीक है, ये गोले की बाउंड्री है, तो अगर आप इसको पहली बाउंड्री पूरा करके बाहर से अंदर की तरफ भर देते हैं तो आपका वो जो निशान है वो बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। तो जो बाउंड्री है पहले इसके अंदर अंदर एक रेखा खींच लीजिए, ठीक है, या फिर जैसे भी, मतलब ऐसे भी भरना शुरू कर रहे हैं तो भी, तो उससे क्या होगा, आपका ये गोला सही से भरा जाएगा और आपकी स्याही जो है वो बाहर नहीं निकलेगी, ठीक है। ये इसको भरने का तरीका है। इसके बाद एग्जाम में कई बार हमें माहौल ढंग का नहीं मिलता, शोर बहुत हो रहा होता है, ठीक है, आपकी सीट ढंग पे नहीं आई है, आपके अचानक से सिर में दर्द है, इस तरह की कोई भी सिचुएशन होती है, तो ऐसे में आपको अपना आत्मबल, इच्छा शक्ति को ही स्ट्रांग रखना होगा। आपको ध्यान नहीं देना है इन सारी चीजों के ऊपर, आपका ध्यान किस चीज पे होना चाहिए, आप अच्छा पेपर अटेम्प्ट करने आए हैं सिर्फ और सिर्फ उस चीज पे। एग्जामिनर आपके सर पे आके खड़ा हो गया है और आप थोड़ा सा स्टक हो रहे हो, तो दो मिनट के लिए आप जो है जिस भी भगवान को मानते हो, जो भी करते हो, उसको अपने कॉन्फिडेंस से ओम ओम चैंट आप कर सकते हो, ठीक है, इस तरीके से। तो उससे क्या होगा, वो जो एंग्जाइटी होगी वो चली जाएगी, वो एग्जामिनर दो मिनट में वैसे भी चले ही जाने वाला है आपकी जगह से, ठीक है। तो परिस्थितियों को, एग्जाम में होने वाली परिस्थितियों को हावी नहीं होने देना है अपने ऊपर, बिल्कुल भी। ऐसा होता है तो मुझे बताइएगा किस किस के साथ अगर ऐसा होता है तो हमें उन चीजों पे ध्यान नहीं, अपना फोकस सिर्फ अपने ऊपर। अच्छा, कुछ कुछ आपको लगेगा वो एग्जाम में ऐसे कर रहा था, वो ऐसे कर रहा था, वो तो सारे गोले भर रहा था, उसको तो सब आता है। नहीं, इस दिन के लिए आपने CET12 की तैयारी नहीं की है, आपने तैयारी की है आपका पेपर अच्छा हो। तो CET12 कल पेपर वाले दिन अपनी ऊर्जा को सिर्फ और सिर्फ अपने ऊपर केंद्रित रखना है, ना कि दूसरों के लिए नहीं है। ये ये तैयारी आपने अपने लिए की है ताकि आपका पेपर क्लियर हो, ठीक है। तो कुछ भी बाहर की परिस्थितियों पर बिल्कुल ध्यान नहीं देना, अपने ऊपर आपको फोकस करना है। तो मेरे अकॉर्डिंग ये सारी बहुत इंपॉर्टेंट बातें थी जो मुझे लगा आपको पता होनी चाहिए। अगर आपके मन में CET12 को लेके और भी कोई डाउट है तो कमेंट में मेंशन कीजिएगा, मैं सबको रिप्लाई करूंगी, ठीक है। वीडियो पसंद आया हो तो इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा ताकि सबकी मदद हो सके। लाइक करना ना भूलिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि Mharo Rajasthan पढ़ेगा भी बढ़ेगा भी कब, जब आप इसको लाइक सब्सक्राइब शेयर करेंगे और Mharo Rajasthan जो है गांव-गांव तक पहुंच जाएगा। मैं मिलती हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, सबको मेरी तरफ से घड़ी घड़ी राम राम।